ये क्या बोल रहा है, write a program to print given N pattern. Like जैसे प्रीवियस वन में हमने जेड पैटर्न प्रिंट किया था, इसमें हमें एन पैटर्न प्रिंट करना है। तो सबसे पहले अब हम इसे भी एक बार ड्रॉ कर लेते हैं अपने पैटर्न को। ये क्या बोल रहा है, like one two three four five, तो ऐसे ही चाहिए हमें। यहाँ पे कितने स्पेस आ रहे हैं, one two three, three space आ रहे हैं, टू थ्री स्पेस। उसके बाद है one two three four five, अब यहाँ पे डायनल्स आ रहे हैं टू थ्री फोर। ठीक है, सबसे पहले इन पैटर्न्स में हमें क्या करना होता है, सबसे पहले आई की वैल्यू फिक्स करनी होती है कि यार आई की value four three two one लेके फ़ायदा है या फिर वन टू थ्री फोर लेके फ़ायदा। तो हमें दिख रहा है यार वन, अगर आई की वैल्यू हम वन टू थ्री फोर ले लेते हैं, फोर फाइव ले लेते हैं, तो हमें एक चीज़ दिख रही है कि ये column as it is print कर देगा। ये अगर जे की वैल्यू बोलूँ मैं वन है यहाँ पे, यहाँ पे टू है, second column, third column, fourth column, fifth column, तो फोर जे की वैल्यू जब भी किसके यहाँ पे फाइव के बराबर होगी, यहाँ पे जे की वैल्यू वन होगी, तो जब भी जे की वैल्यू होगी इसके बराबर तो आई की वैल्यू प्रिंट कर देना है यहाँ पे फाइव फाइव। आई की वैल्यू यहाँ पे होगी फोर फोर फोर, यहाँ पे आई की वैल्यू कितनी होगी थ्री थ्री प्रिंट कर दो, यहाँ पे आई की वैल्यू कितनी होगी टू टू प्रिंट कर दो। ठीक है, अब हमें बस डायनल वैल्यूज़ देखनी है। तो अगर ध्यान से देखेंगे डायनल वैल्यूज़ तो आई की वैल्यू कितनी है टू और जे की वैल्यू की भी कितनी है टू। यहाँ पे आई की वैल्यू कितनी है थ्री और जे की वैल्यू भी कितनी है थ्री। यहाँ पे आई की वैल्यू कितनी है फोर और जे की वैल्यू भी कितनी है फोर। ठीक है, तो हमने कहा कि यहाँ पे डायनल्स के लिए क्या कंडीशन होगी, जब भी I equal equal to J होगा। तो अब ये फोर क्या है, ये आई है, ये थ्री क्या है, आई है, तो आई को प्रिंट कर दो। ठीक है, तो अब यहाँ पे देख लेते हैं, हमने एक इनर एक आउटर लूप चलाया, एक इनर लूप चलाया। इनर लूप आउटर लूप हमारा वन से एन तक ही चल रहा है, इनर लूप वन से एन तक ही चल रहा है, क्योंकि ये फाइव तक ही चल रहा है, हर रो में फाइव एलिमेंट्स आ रहे हैं सारी रो में। ठीक है, तो इसलिए हमने एन तक चलाया। इसके बाद अब अंदर क्या कंडीशन लगा रहे हैं कि जब भी j equal equal to one है और j equal equal to n है, मतलब हम फर्स्ट वैल्यू और लास्ट वैल्यू की बात कर रहे हैं, हर एक रो में फर्स्ट वैल्यू और लास्ट रो लास्ट वैल्यू की बात कर रहे हैं। तो जब भी ऐसा होता है तो आई को प्रिंट कर दो एज it is. और जब भी इसके अलावा I equal equal to J होता है तो I equal equal to J है, चाहे जे प्रिंट कर लो चाहे I print कर लो, बात एक ही है। हमने क्या बोला था, I print करना है तो आई कर लो जे कर लो, बात एक ही होने वाली है। इसके अलावा जितने भी केसेस होंगे उनमें सब में स्पेसेस प्रिंट करने हैं। ओके, अब ये दो स्पेस इसलिए लगाएं क्योंकि एक वैल्यू के बाद एक स्पेस डालें ताकि पैटर्न थोड़ा अच्छे से हमें दिखे। एक बार इसे रन करके देख लेते हैं। तो ये पहला कोड हम अपना कॉपी कर लेते हैं, इसे सेव करके रख लेते हैं इधर।
इधर क्या है कि इनर लूप, सबसे पहले हमें क्या करना था, एक इनर लूप था, एक आउटर लूप। आउटर लूप तो भैया वन से लेके N तक ही चला चलाना है हमें। I less than equal to n, less than equal to n ही होगा यहाँ पे, और आई क्या होगा, एक एक से बढ़ेगा। तो यहाँ पे हम लिखते हैं प्लस प्लस आई, और जे का लूप वन से लेके N तक ही होना है। अब हम बात करेंगे कि फर्स्ट वैल्यू डायनामिक, उसके लिए हम बात करते हैं first and last value. First and last values चाहिए तो हमने बोला कि जब भी j equal equal to one हो जाए मतलब पहला कॉलम, या फिर j equal equal to n हो जाए मतलब लास्ट कॉलम, तो आई प्रिंट कर दो। इसके अलावा अगर डायनल वैल्यूज चाहिए हमें, डायनल वैल्यूज चाहिए हमें, तो हमने कहा कि जब भी i equal equal to j हो जाए तो j की वैल्यू दे दो या फिर आई की वैल्यू दे दो डायनल वैल्यूज़ पे ही, अदरवाइज स्पेस ही चाहिए हमें। तो एक बार इसे रन करके देख लेते हैं सेवन पे, तो देखिए एन हो रहा है प्रिंट वन से लेके सेवन तक। एक बार इसमें अगर सिक्स के लिए चलाते हैं हम इसे, तो देखिए सिक्स पे भी परफेक्टली काम कर रहा है। I hope आपको समझ आया होगा।